Hello frnd, kaise ho aap sab log। Friend, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप भी एक से ज़्यादा कंपनी में काम कर चुके हैं और उन सारी कंपनी का पैसा अपनी करंट की कंपनी या फिर लास्ट वाली कंपनी में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वो ट्रांसफ़र कैसे करें, वो भी अपने mobile से स्टेप बाय स्टेप। इसलिए फ्रेंड video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक जरूर देखें। फ्रेंड, बहुत से मेंबर ऐसे होते हैं जो दो तीन कंपनी में काम करके रिजाइन तो दे देते हैं, लेकिन जब पैसे निकालने का टाइम आता है तो वो सिर्फ एडवांस ही निकाल पाते हैं, क्योंकि फुल एंड फाइनल विड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आपकी जितनी भी कंपनियां हैं उन सबका सारा पैसा एक ही कंपनी में ट्रांसफ़र होना चाहिए। और दूसरा, आपके pf account में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होनी चाहिए, जब भी आप पूरा पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब जानते हैं कि अपनी पुरानी कंपनी का पैसा नई कंपनी में कैसे ट्रांसफ़र करें, वो भी अपने mobile से। और फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की नई नई video और अपडेट देखने को मिलती रहे और उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। फ्रेंड, सबसे पहले हम गूगल पर मेंबर होम टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ राइट साइड में ऊपर आपको एक एरो दिखाई देगा। बहुत से फ़ोन में यहाँ पर थ्री डॉट्स होते हैं, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डेस्कटॉप साइड का। इसके आगे जो बॉक्स बना हुआ है इस पर हम क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद जो हमारी कंप्यूटर की डेस्कटॉप साइड है वो हमारे यहाँ फ़ोन पर ओपन हो जाएगी। फिर यहाँ पर हम मेंबर होम पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस अलर्ट को क्लोज़ कर देंगे। फिर यहाँ पर अपना ये नंबर और पासवर्ड टाइप करके लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद आपके रजिस्टर mobile नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा, जो mobile नंबर आपका pf account में लिंक है उस पर। उसके बाद यहाँ बॉक्स में ओटीपी टाइप कर देंगे। फिर यहाँ नीचे कैप्चा कोड टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ लेटर पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड देखिए हमारी pf साइट ओपन हो गई है। फ्रेंड अब आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है एक एक स्टेप, जब भी आप अपना पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे। फ्रेंड यहाँ पर हम ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर सेकंड नंबर पर लिखा हुआ है one member one EPF account transfer request, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे।
फिर यहाँ पर सबसे पहले आपकी जो भी पर्सनल डिटेल्स है वो यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। फ्रेंड, अगर आप सिस्टम से करोगे तो सारा एक पेज पर ही आ जाएगा और मोबाइल से अलग अलग। फिर यहाँ पर जो भी आपकी करंट की कंपनी है वो यहाँ पर आ जाएगी। फिर आपको नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक तो प्रीवियस एम्प्लॉयर और दूसरा है प्रेजेंट एम्प्लॉयर। तो फ्रेंड, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको अपनी ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट कौन सी कंपनी से अप्रूव करानी है। प्रीवियस कंपनी से मतलब पहले वाली जिस कंपनी से आप काम छोड़ चुके हैं, या फिर प्रेजेंट कंपनी से जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं। तो फ्रेंड, दोनों कंपनी में से आप कोई सी भी सिलेक्ट कर सकते हैं जिस कंपनी में आपकी अच्छी बातचीत हो एचआर से। और फ्रेंड, अगर आपको उस कंपनी का यूएन नंबर मालूम नहीं है तो आप यहाँ बॉक्स पर क्लिक करके अपने पीएफ नंबर से भी कंपनी निकाल सकते हैं जो आपको ट्रांसफ़र करनी है। तो यहाँ पर हम प्रीवियस एम्प्लॉयर पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड, उसके बाद यहाँ बॉक्स में अपना यूएन नंबर टाइप कर देंगे। फिर यहाँ गेट डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन ऐड हो जाएगा इस्टेब्लिशमेंट का। फिर यहाँ राइट साइड में एरो पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने सारी कंपनी आ जाएगी जिसमें भी आपने काम किया है। फिर यहाँ पर हम उस कंपनी को सिलेक्ट कर लेंगे जो हमें ट्रांसफ़र करनी है। उसके बाद जो भी कंपनी हमें ट्रांसफ़र करनी है वो यहाँ नीचे आ जाएगी। फिर यहाँ पर लेफ़्ट साइड में जो बॉक्स है इन दोनों बॉक्स पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमें नीचे आना है। फिर यहाँ बॉक्स पर क्लिक कर देंगे ओटीपी के लिए। उसके बाद यहाँ गेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। फिर यहाँ बॉक्स में ओटीपी टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद आपकी ओल्ड कंपनी का पैसा नई कंपनी में ट्रांसफ़र हो जाएगा। फिर आपको कंपनी से अप्रूव कराना है। अप्रूव होने के बाद 24 से 48 घंटे में आपका पैसा मेंबर पासबुक में दिखने लगेगा। तो फ्रेंड, ऐसे आप ट्रांसफ़र करें वो भी अपने मोबाइल से, चाहे एक से ज़्यादा कंपनी हो या फिर आपने दो तीन कंपनी में काम किया है तो आप ऐसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और फ्रेंड, आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।